दोस्तो आज की इस वीडियो का हमारा टापिक रहेगा टी एसलेट की एक पोयम बहुती लंबी पोयम लव सॉंग आफ जे अलफरेट पूफ रॉफ रॉफ रॉक जिसकी डिमांड आप ही में से बहुत सारे स्टुडेंट्स ने की थी और दोस्तो इस वीडियो में मैं इस पू बुड़ा अदमी है जो अपनी यंग प्रेमिका को प्रपोस करने जा रहा होता है अब इसे डाउट है कि ये अगर अपने वन साइड़ेड लव को उसके सामने एक्स्प्रेस करेगा तो क्या वो इसके लव को एकसेप्ट करेगी क्या इसे बोलना चाहिए कि नहीं बोलना च कर जाती है वो जब हम पोयम पढ़ेंगे तो हमें समझ में आ जाएगा तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के हमारी वीडियो तो ये हमारी पोयम की शुरुवाती कुछ लाइने हैं मैं इनको पढ़ता हूँ इस लाइन का मतलब है जब आसमान में शाम के समय थोड़ी थोड़ी डार्कनेस फैली हुई है जैसे एक मरीज बेसुद यानि सुन्न सा टेबल पे पढ़ा हुआ है दोसों यहाँ पे इदराइज्ड का मतलब है सुन्न सा बेसुद जिसको कुछ होश ना हो कुछ महसूस ना होता हो लेट्स गो चलो चलते हैं इन सुन्सान गलियों में से ये हाफ डेसर्टेड का मतलब सुन्सान दोसों यहाँ पे मतरिंग रिट्रीट्स का मतलब ये है कि इन घरों में से जो ये सुन्सान गलियां है इन में जो घर है इन में से कुछ बढ़ बढ़ाने की आवाज आ रही है यहाँ पे muttering का मतलब है बड़बड़ाना और retreats का मतलब है घर of restless nights in one night cheap hotels और जो लोग इन घरों में रहते हैं उन लोगों को इन घरों में अपनी restless nights spend करनी पड़ती है यानि कि ये एक रात के cheap hotels जो होते हैं इन में आखरी option जब इनके पास बसता है तब जाकर के इन एक रात के cheap hotels में आकर के अपनी night इनको spend करनी पड़ती है और उन घरों में से ये मटरिंग का sound आ रहा है आगे बोलते हैं and sourdust restaurants with oyster shells और ये restaurants जो हैं ये धूल से भरे हुए हैं बुरादे से धूल से भरे हुए हैं और oyster shells से दोस्तों यहाँ पे sourdust का मतलब धूल बुरादा टाइप का आगे बोलते हैं streets गलियां that follows like a tedious argument ये गलियां जिनमें हम चल रहे हैं वो tedious arguments की तरह हैं मतलब ये गलियां ऐसी गलियां हैं बड़ी ही गुमावदर गलियां हैं ऐसे लगता है जैसे ये ठकाने वाले arguments की तरह है जिनमें कुछ insidious intention हो I hope दोस्तों यहाँ तक clear है अब हम लोग आगे बढ़ते हैं to lead you to an overwhelming question मैं तुम्हें ले चलता हूँ to lead you का मतलब यहाँ पे है to take you to an overwhelming question overwhelming question मतलब एक serious question पूछने के लिए oh do not ask what it is लेकिन ये मत पूछो कि वो question क्या है क्योंकि proof rock यहाँ पर बताना नहीं चाहता कि वो क्या question पूछने जा रहा है किस से question पूछने जा रहा है क्या purpose है इस visit का वो कहता है कि चलो let's go let's go and make our visit कि हम लोग अपने visit पर चलते हैं आगे यह जो दो लाइने हैं इसको गौर से सुनना in a room, room में the woman come and go मतलब hotel के room में महीलाएं woman आ रही थी और जा रही थी talking of Michael Angelo और वो Michael Angelo की बात कर रही थी दोस्तों ये Michael Angelo 16th century का एक great Italian painter था और उसके art के बारे में शायद ये शहरी महीलाएं जानती भी रही हैं और उसकी बाते कर रही है Michael Angelo की तो Elliot यहाँ पर satire करता है एक तरह से कि ये modern महीलाएं कितनी दिखावटी हैं आगे की लाइने बोलती है ये पीली कलर की धुंद ओस नहीं होती ओस उसको बोलते हैं फौग तो ये पीले कलर की फौग रज़िस अपनी पीट को खिडकी के शीशों से रगड रही है विंदो पैंत का मतलब खिडकी के शीशों से तो यहाँ पर ये एक बिल्ली की तरह बता रहे कि yellow fog जो है वो अपनी पीट को खिड़की के सीशों से रगड रही है और ये yellow smoke अपने मजल को खिड़की के सीशों से रगड रही है दोस्तों ये मजल जो है एक टाइप की जाली होती है जो डॉक्स के मुँव पर पहनाई जाती है कुछ इस तरह से आगे बोलते हैं लिग्ड इस टंग इन्टु दा कॉर्नर्स अफ दी इवनिंग दोस्तों इस लाइन का मतलब बहुत गहरा है समझ न कि इस लाइन का मतलब यह है कि fog इतनी है कि उसने हर चीज को कवर कर लिया है कोई भी चीज दिखाई नहीं दे रही है सब चीजों को उसने अपने जीब से चाट लिया है ये fog ने अपने जीब से लिग्ड इस टंग और इस टंग कॉर्नर्स अफ दी इवनिंग इवनिंग के हर एक कॉर्नर को चाट लिया है आगे बोलते हैं lingered upon the pools and stand in drains कि वो fog pools और drains दोनों में पाई जाती है pools का मतलब तो आप जानते ही हो drains का मतलब होता है नालिया और यहाँ पे lingered upon का मतलब है hung upon let fall upon its back the suit that falls from chimneys और वो जो fog है yellow color की fog वो अपनी back पर अपने अंदर एक तरह से अपने अंदर smoke और dust के जो कण चिमनी से निकल करके आ रहे हैं उस चिमनी से निकल करके आ रहे हैं काले काले suit का मतलब है काले काले वो allow कर रही है उनको अपने अंदर मिलने के लिए देखे दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूँ कि अगर fog के अंदर smoke मिल जाती है यानि कि छोटे छोटे पार्टिकल्स गंदगी मिल जाती है तो वो fog नहीं रहती वो smoke बन जाती है आगे बोलते है slipped by the terrace और वो terrace से pass होती है slipped का मतलब pass होना कौन pass होती है smoke made a sudden leap and seeing that it was a soft October night और वो smoke suddenly एक jump करती है एक leap leap का मतलब होना jump करती है और जा करके October night में मिल जाती है cold once about the house and fall asleep और fog जा करके उसी घर में घुसती है और वहीं रुख जाती है and indeed there will be time और वास्तों में इतना time है for the yellow smoke that slides along the street yellow smoke के पास कि वो गलियों में घुमे slides का मतलब दोस्तों move करना घुमना तो वास्तों में yellow smoke के पास इतना time है कि वो गलियों में घुमे rubbing its back upon the window panes और अपनी peat को वो खिड़कियों के कांस से रगड़े there will be time there will be time इतना time है इतना time है to prepare a face to meet the faces that you meet अपने आपको तयार करने का उन चहरों से मिलने के लिए जिन से तुम मिलोगे यहाँ पे to prepare a face का मतलब है अपने आपको ready करना तयार करना तो कौन यहाँ पे खुद को तयार कर रहा है J. Alfred Prufrock क्योंकि वो किसी से अपने मन की बात कहने जा रहा है आगे की लाइनों में बोलते है There will be time to murder and create और इतना time है कि एक murder भी किया जा सके और creation भी मतलब यहाँ पर Prufrock को marriage proposal की इतनी कोई जल्दी नहीं है वो कहता है कि अभी खूब time है And time of all the works And days of hands और इतना time है कि सारे अपने सारे daily routine के works किये जा सके That lift and drop a question on your plate और question उठाने और रखने का भी time है To put it on your plate तुम्हारी plate में रखने के लिए Time for you Time for me तुम्हारे लिए time है मेरे लिए time है And time yet for a hundred indecisions और hundred indecisions के लिए भी time है मतलब मैंने hundred times ये decision लिया कि मैं तुमसे क्या पूछूँ And for a hundred visions and revisions और hundred times उन question को सोचने का और उन questions का revision करने का खूब time है अभी Before the taking of a toast and tea मतलब before taking a cup of tea and toast एक cup चाय और toast लेने से पहले और आगे फिट से वही line दोराई जाती है In the room the woman come and go Talking of Michael Angelo कि उस room में woman आ रही थी जा रही थी और Michael Angelo की बाते कर रही थी आगे बढ़ते हैं And indeed और वास्तव में there will be time इतना time है to wonder कि मैं अपने आप से पूछ सकूँ To wonder का मतलब है मैं अपने आप से पूछ सकूँ Do I dare? क्या मुझ में इतनी हिम्मत है? And do I dare? क्या मुझ में इतनी हिम्मत है? क्या मैं हिम्मत कर सकता हूँ? अपनी बात कहने की Time to turn back and descend the stair अब time आ गया है कि मुड करके सीडियों से नीचे उतरने का Descent का मतलब है नीचे उतरना Stair का मतलब सीडिया With a bald spot in the middle of my hair इस line का मतलब है मेरे बालों के बीच में एक bald spot है मतलब थोड़ा गंजा बंसा है They will say और वो कहेंगे कौन कहेंगे? वो महिलाएं कहेंगी How his hair is growing thin की इसके बाल कितने पतले है My morning coat अपने सबसे best coat की बात बता रहा है कि my morning coat मैंने मेरा morning coat पहन लिया My collar mounting firmly to the chin और उसका collar जो है वो chin तक आ रहा था अच्छा लग रहा था मतलब देखने में coat My neck tie rich and modest और neck tie, neck tie समझते हो न गर्दन पे पहनने वाली tie वो मैंने पहन रखी थी But asserted by a simple pin और एक simple सी pin लगा रखी है मतलब इतना अच्छा खासा look लेकर के मैं जाऊंगा लेकिन वो मेरे look पे focus नहीं करेंगे They will say वो कहेंगे But how? His arms and legs are thin कि इसके हाथ और पैर कितने पतले है अब यहाँ पे पक्का हो गया है कि proof rock एक aged आदमी है जिसके हाथ पैर पतले है जिसके बालों के बीच में गंजा पंसा है और proof rock अपने आप से वापिस वही सवाल पूछता है Do I dare? क्या मैं हिम्मत कर सकता हूँ? Disturb the universe क्या मैं हिम्मत कर सकता हूँ? उससे सवाल पूछने की क्योंकि यह मेरे लिए ऐसा है इस universe को disturb करने जैसा आगे यह जो last दो लाइने हैं इस पर ध्यान देना In a minute there is time For decisions and revisions Which a minute will reverse और जो भी decisions और revisions मैं करता हूँ मैं जो भी decisions लेता हूँ वो एक हे minute में बदल जाते हैं Which a minute will reverse आगे बोलते हैं For I have known them all already None them all मैं पहले से इन सब को जानता हूँ पहले से जानता हूँ Have known the evenings, mornings and afternoons और यहां के सारे nature की activities को जानता हूँ Evenings, mornings and afternoons सब को I have measured my life with coffee spoons मैंने अपनी जिंदगी को कॉफी के चमचों से ना पा है मतलब मैंने खूब कॉफी पी है यहां के कॉफी stands में बैट कर I know the voices dying with a dying fall और इन restaurants में जो भी वो ladies गा रही है उनकी जो आवाजे आ रही है वो जो गायब हो रही है आवाज उन्हें भी मैं जानता हूँ और जिस music की वज़े से वो आवाज गायब हो रही है Beneath the music from the further room वो music जो आगे वाले कमरे से आ रहा है आगे वाले room में से आ रहा है उसकी वज़े से वो आवाजे गायब हो रही है इस लाइन का मतलब है तो कैसे मैं हिम्मत करूँ अपनी बात कहने की और मैं इन आखों को जानता हूँ इन सब को जानता हूँ इस रूम में जतनी भी आखे हैं उनको प्रुफरॉग जानता है और वो वुमिन इसको घूरेंगी तो ये एबल नहीं है ये एबल नहीं होगा कि वो उनके घूरने को बरदाश्ट कर सके और जब मैं फॉर्मिलेटेड होंगा मतलब एकदम चुपचाप रहूँगा स्प्रॉलिंग ओन पिन तब मेरी हालत एक कीडे की तरह हो जाएगी स्प्रॉलिंग मतलब एक रिंगने वाला कीडा और ऐसे लगता है मैं एक कीडा हूँ और मुझे एक पिन की मदद से दिवार पर टांग दिया गया है मतलब एक sharp pin की मदद से दिवार पर fix कर दिया गया है और मैं helplessly दिवार पर struggle कर रहा हूँ wringling का मतलब struggle करना then how should I begin तो कैसे मैं अपनी बात को शुरू करूँ मैं face नहीं कर सकता हूँ ladies को to spit out all the butt ends of my days and ways अब दोस्तों इस line पर ध्यान देना यहाँ पर प्रुफ्रॉक बोल रहा है कि उसकी life एक cigarette की तरह है जिसको end तक फूंक लिया गया है और आखिर में बचे हुए हिस्से को जो fact दिया जाता है उसकी तरह इसकी life है spit out का मतलब है ठूंक देना या फैक देना और butt ends का मतलब है बचा हुआ हिस्सा my days and ways का मतलब मेरी life and how should I presume तो कैसे मैं अपनी बात कहूं presume का मतलब कैसे मैं अपनी बात कहूं आगे बोलते हैं and I have known the arms already और मैं उन arms को भी जानता हूं उन हातों को भी जानता हूं nom them all actually उन सब को जानता हूं arms that are breastleted and white and bare arms जिन पर breastlet पहना हुआ है white color की वो arms है और वो arms uncovered है bare है but in the lamplight लेकिन जब मैंने उन हाथों को lamplight में देखा down with light brown hair उसका हाथ light brown hair से धका हुआ था down का मतलब covered is it perfume from a dress that makes me digress और उसकी dress में से जो perfume की खुश्बू आ रही है वो मेरा ध्यान भटका रही है ध्यान भटा रही है arms that lie along the table और उसने अपनी arms को relax करने के लिए अपनी arms को relax करने के लिए table पर रखा हुआ है और rap about a shawl और shawl से उसके हाथ ढखे हुए हैं और उन्ही को देख करके मैं भैग रहा हूँ and should I then presume तो क्या मुझे अपनी बात कहनी चाहिए and how should I begin और कैसे मैं अपनी बात शुरू करूँ shall I say I have gone at dusk through narrow streets क्या मैं उससे ये कहूँ कि किस तरह मैं इन सकडी गलियों में से आया and watched the smoke that rises from the pipe of lonely men in shut sleeves leaning out of windows अब दोस्तों इन दो लाइनों का मतलब ये है कि मैं उससे कैसे अपनी बात कहूँ कि मैं इन सकडी गलियों में से आया रास्ते में आते आते मैंने कुछ आदमी pipes पीते हुए अपनी खिड़की से जहांकते हुए देखे अपनी विंडो से जहांक रहे थे कुछ lonely men pipes पी रहे थे और उनके pipes में से smoke उठ रही थी वो लोग lonely थे अकेले थे और उनकी shirt की जो sleeves थी वो बाहर आती दिख रही थी अब ये दो लाइनों को God से सुनना I should have been a pair of ragged clothes इससे तो अच्छा होता कि मैं एक नुकीले पंजो वाला जानवर होता ये नुकीले पंजो वाला जानवर क्या है? एक कैकड़ा होता नुकीले पंजो वाला scuttling across the floors of silent sea पर reality से भाग रहा है आगे बोलते हैं and the afternoon the evening sleeps so peacefully मतलब दोपहर के बाद शाम आराम से सुई हुई है smooth by the fingers asleep tired और बड़े प्यार से इस शाम को सुलाया गया है वो बहुत ठकी हुई है tired है और it malingers या फिर भाहना कर रही है सोने का stretch upon the floor इस floor पर लेट कर here, यहां, beside you and me should I after tea and cakes and ices have the strength to force the movement and its crisis दोसों इस line का मतलब यह है कि मैं एक कप चाह और कुछ snacks cakes, snacks में आगया cakes, ice cream वगेरा खा करके अपनी बात को बहतर ढंक से कह सकता हूँ तो बहाने बाजी कर रहा है यहां पर यह अब आगे की line में क्या बोलता है but though I have wept and pasted wept and prayed तो हाला कि मैंने उसके लिए बहुत रोया है, बहुत fast किये है बहुत ही प्रार्थना की है मैंने though I have seen my head grown slightly bald brought it upon a platter दोस्तों इसका मतलब यह है कि मुझे ऐसे लग रहा है जैसा मेरा सर काट कर तुम्हारे सामने एक plate में present किया गया है ground slightly bald का मतलब है मेरा जो गंजा सर है उसको तुम्हारे सामने plate में रख करके present किया गया है I am no prophet मैं कोई भविश्य बताने वाला नहीं हूँ and here is no great matter और यह कोई बड़ी बात भी नहीं है I have seen the movement of my greatness flicker मैं देखता हूँ कि उस movement पर मुझे बहुत ज्यादा hesitation होती है hesitation मतलब hitch की चाहट यहाँ पर flicker का मतलब है hesitation and I have seen the eternal footman hold my coat and snicker और मुझे ऐसा लगता है कि मौत का देवता God of death मेरे coat को hold करता है और मेरे बुजदिली पर वो हसता है snicker का मतलब हसना और आगे बोलता है वो इस चोटी सी लाइन में बोलता है and in short I am afraid in short मैं बहुत डरावा हूँ and would it have been worth it तो क्या यह सही रहेगा after all after the cups the marmalades the tea यह marmaland एक टाइप का jam होता है तो क्या यह सही रहेगा कि एक कप चाह और यह jam एक टाइप का jam यह खाने के बाद में चाय पीने के बाद में among the porcelain among some talk of you and me porcelain का मतलब होता है एक टाइप के चीनी मिट्टी से बने हुए बरतन तो चीनी मिट्टी से बने हुए बरतनों को देखते हुए तुम्हारे और मेरे बीच में बातचीत हो और बीच में ही मैं तुम्हें अपनी बात कह देता यह कितना सही रहेगा कि मैं हस्ते हस्ते स्माइल करते करते बहुत ही क्विकली अपना marriage proposal उसके सामने रख देता इस लाइन को पढ़कर कैसा लगता है इसकी बाद वो सोच रहा है कि उसे ये काम करने के लिए great efforts लगाने होंगे जैसे कि पूरे universe को एक ball में squeeze कर लेना होगा उसको मतलब ये उसके लिए एक ऐसा task है जो एकदम इंपासिबल है तो वो एक ball में सारी universe की power को squeeze कर लेगा to roll it towards some overwhelming question to say और उसके सामने एक question रखेगा उससे question पूछने के लिए वो ये सब कर रहा है to say I am Lazarus वो उसको कहेगा कि I am Lazarus, मैं Lazarus हूँ come from the dead और मौत से लौट कर आया हूँ वापस आया हूँ come back to tell you all और तुम्हें बताने आया हूँ I shall tell you all मैं तुम्हें सब कुछ बताने आया हूँ if one setting a pillow by her head if one मतलब उसकी प्रेमी का अपने pillow को अपने सर के नीचे वो set करेगी should say और कहेगी that is not what I meant at all that is not at all कि मैं जो तुमसे इतना प्यार से बात करती थी इतना politely बात करती थी तो इसका मतलब ये नहीं था कि मैं तुमसे प्रेम करती हूँ अब दोसों आगे की लाइनों में बंडे से पहले मैं आपको इस Lazarus के बारे में बता देता हूँ ये Lazarus जो था ये Bible का एक character था जो मौत से बच कर वापस आया था और अपने friends को इसने अपने death की story सुनाई थी and would it have been worth at all और कितना अच्छा होता after all would it have been worth at all कितना अच्छा होता while after the sunsets and the dooryards and the sprinkled streets after the novels, after the teacups after the skirts, the trail along the floor and this and so much more तो यहाँ पे इसका मतलब यह है कि इसने sunset हो जाने की बाद अपने पूरे दिन की activity बताई है कि novels पढ़ते हुए tea cups लेते हुए और girls के साथ dance करते हुए और ऐसे ही बहुत सारे काम करते हुए बातों ही बातों मैं उससे अपनी बात कह देता It is impossible to say just what I mean यह impossible है मैं कैसे उससे अपने मन की बात कहूँ But as if magic learned through the nerves in patterns on a screen दोसो इस line का मतलब यह है कि अगर जैसे एक x-ray machine होती तो मेरे nerves के जो patterns बन रहे हैं उसको एक screen पर दिखा देती जिससे खुद बाखुद वो मेरी भावनाय समझ जाती मुझे बोलने की जरुरत ही नहीं पड़ती Would it have been worthwhile? तब कितना अच्छा होता? आगे बोलते हैं वही line दोराते हैं If one setting a pillow and throwing off a shawl कि if one मतलब उसकी प्रेमी का वो अपना pillow set करती और अपनी shawl को जो है वो side में फैक देती and turning toward the window और window की तरफ जाती should say और कहती that is not at all that is not what I meant at all कि मैं जो तुम से बात करती थी तो उसका मतलब ये नहीं था उसका मतलब ये बिलकुल नहीं था